जैसे कि हम सब को पता है कि बाल जो होते हैं वो आपके चहरे को फ्रेम करते हैं आपके फेस को एंकेस करते हैं और आपका जो एक आउट लुक होता है उसमें इंका बहुत बड़ा रोल होता है इंका कलर, इंकी हैल्थ और इंका टेक्स्चर यह सब कुछ मिल के आपके जो चहर का फ्रेम है वो कितना खुबसूरत बनाते हैं यह सब उसके उपर टिपेंड करता है बालों के बहुत सारे इशूज है बट ज्यादा तर इशूज जो है वो उनको क्लिनिक्स में टैकल किया जा सकता है जैसे आपके सर पे डैंडरिफ है आपके सर पे अलोपेशिया अरियाटा है आपकी diffused थिनिंग हो रही है आपको चो है वो एज के साथ प्रेंटल थिनिंग हो रही है फ्रेमेल में या मेल छो है वो एंडो जनेटिक बॉल्ट पाटरन में हैर फॉल है यह सब चीजें जो है वो हम क्लिनिक में डील कर रहे होते होतें और यह बहुत पुरानी कितना है बाल जो है वो कितना रूखा और कितना लाइफलेस फील होता है या बाल जो है वो कितना शाइनी है कितना स्मूथ और कितना जो है वो स्ट्रेट या कितना टेम्ड है यह सब जो है यह सब चीजें जो है यह टेक्सचर में आती है इसका मतलब यह होता है कि आपके बाल और उनका अच्छा फील हो और उसमें से शाइन आरी हो और पहुत स्मूध और टेम और सीधा बाल जो है वो सब को पसंद आता है लेकिन ये सारी की सारी चीज़ें क्लिनिक्स में टैकल यूजिली जो है वो नहीं की जाती है अब भी जब बात करने वाले वो बेसिकली केरेटन अब बनीधय है ये उसको मोडिफाइई करता है ये उसको ठीक करता है वוא सम।द ये इशू इतना जादा कि बालों की अर्ली ग्रेंग हो एपना रही है या बाल जो है वो टेक्सटर- bareks बहुत ज़्झा रफ होत जारा है वह सब चीजें वो आझकल बहुत जादा कॉमएं इवन मेल्स में भी और फीमेल्स में भी यंग्स्टर्स में भी बहुत ज्यादा कॉमन है क्योंकि जो क्यामिकल इन्फलक्स है वो समहाओ बहुत ज्यादा है जितने भी हम शैंपू यूज करते हैं ज्यादा तर लोग जो है वो शैंपू प्लस कंडिशनर यूज कर रहे होते ह और वो 17 वं होते हैं और उसकी वजह से आपके बाल ख्राब हो रहे होते हैं और कलर और टेक्स्चर दोनुची चीज़ें उसमें ख्राब होते हैं फिर बहुत सारे ऐसे serums है, wax है, इसके혔 इलावा जो है वो बहुत सारी Hair sprays है फिर बहुत सारी thermal protection जी जो आप low drying से पहले यूज़ कर लेंगे तो वो फिल्स प्रोटेक्ट करेगा बाल को. और उसके बाद उसके उपर दूसरा रंग लाया जाता है यह सब की सब चीजे मिलाके आपके बाल का टेक्स्चर भी खराब होता है उसका जो अपना बॉंड होता है वो भी खराब होता है क्योंकि सल्फाइट जो है वो बॉंड बनाता है नॉर्मली बालों के और जब आप सल् पर्मनेंटली भी ये चेंज कर सकता होता है कि आपके बाल पहले स्ट्रेट थे टेम थे शाइनी थे आइसता वह रफ भी होते जाएंगे और उसमें थोड़ी सी वेफ भी आपको फील हो सकती है रफनेस की वज़ा से फिर बहुत दफा ऐसा होता है कि बाल क्यूंके सीधा करव खतम होना शुरू हो जाता है जितना ज़्यादा वो डिपलीट होगा उतना ही ज़्यादा हमें वापिस डालते रहना पड़ेगा रिपलैनिश करते रहना पड़ेगा तो ही आपके बाल जो है वो नॉर्मल रह सकते हैं वरना फिर ये खराब होते जाएंगे तो आजकल केमि अब हमने क्या करना है या हम क्या सजेस्ट करते हैं हम कहते हैं कि आप सब कुछ करें आप अपने बालों को स्टायलाइज भी करें आप उनको डाय फैशन डाय भी कराएं आप अपने बालों का कलर चेंज करना चाहते हैं वो भी करें उसके इलावा आप बालों को जो है वो उतनी मेहनत भी होनी चाहिए, सबसे पहले तो ये कि जो precautionary measures हैं, उनको या do's and don'ts जो है, उनको समझना चाहिए, जिससे हम बाल को बचा सकते हैं, बट हम उसको stylize भी कर सकते हैं, या उसको fashion dye कराएं, या जो भी आप कराना चाहते हैं, वो भी करें, लेकिन बाल आपका सेफ लिखावा होता है, वो वले शैंपू जूज करने चाहिए आपको नॉमल रूटीन में, रेगिलरली और उसके इलावा जो आपका कंडिशनर है, वो सेपरेट होना चाहिए, वो आपके शैंपू में एड़िड दी होना चाहिए, आप पहले शैंपू करें और उसके बा बात है कि जब शैंपू और कंडिशनर मिक्स्ट फाली एक चीज आप लगाते हैं तो तो सब जगा जो है वो सेम लग रहा है, आपके स्कैल्प पर जो वो शैंपू है उसके इलावा कंडिशनर भी लग रहा है और जो आपके बाल ने उसके ओबर भी आपका शैंपू लग अधर देन यूर कंडिशनर क्योंकि वो एक मिक्सचर है उसके बाद हम आज आते हैं कि आपने बहुत जादा तेज गरम पानी या जो हीटिंग इंस्टुमेंट्स होते हैं जैसे ब्लो ड्राइंग है बहुत जादा हॉट एर से वाम आप रखते हैं या कोल्ड एर देते हैं जो हैं वो और भी ज्यादा ड्राइ और भी ज्यादा रूखे और भी ज्यादा रूखे और भी ज्यादा रफ आपको फीलूंगे आप कहेंगे कि इसके बगएर तो अब मेरा गुजारा ही नहीं होता मैं अगर हैर आइरन को यूज ना करूं तो मैं अपने बालों को खोल ही नहीं सकती या बनाई नहीं सकती उससे यह होता है कि जितने भी हीटिंग टूल्स होते हैं वो सब के सब आपकी क्यारिटन को डैमिज भी करते हैं उसे कम करते जाते हैं और आपके बाल को बहुत जादा दे लीव यूर ड्राय यूर हैर वेरी फ्रिजी एन वेरी ड्राय जाहर और उसकी surface smooth नी रहेगी तो आपको बाल बहुत जादा rough और रूखा लगता है। इन सब चीजों से आपने regular basis पे avoid करना होता है। आप daily basis पे इसको नहीं कर सकते हैं। हाँ अगर आप कोई iron यूज़ करना चाते हैं या blow drying करना चाते हैं तो वो आप महीने में एक दफ़ा कर रहे हैं दो दफ़ा कर रहे हैं देन इस ओके। फिर हम आजाते हैं कि जो fashion dyes होते हैं बालो का जो texture या उसका color है वो कैसा है। यूजली हमारे हाँ बाल जो है वो मोटा होता है वो fine hair नहीं होता, coarse hair होता है आदमियों का भी, और अड़ों का भी और कलर जो होता है बाल का वो dark होता है बहुत ज़ादा जो है जट black होता है या पिर black होता है और या पिर dark brown के tones होते हैं उसमें आप लोग कहते हैं मतलब salons जाके के हमें जो है वो blonde hair चाहिए या हमें highlights, low lights जो है वो blonde hair, blonde color की चाहिए या फिर आप लोग कहते हैं के honeycomb color के बाल चाहिए या फिर आप कहते हैं के chocolate brown और उसके अंदर कुछ streak सी look होगी या ash gray चाहिए ये सारे के सारे colors जो है वो ऐसे बालों पर नहीं आ सकते हैं उसके लि जाक से बहुत जादा lighter tones में जाना जारे हैं इसके लिए ये है कि आप ये सब कुछ करा सकते हैं बट उसमें bleach involved नहीं होनी चाहिए जब bleach involved हो जाएगी तो फिर उससे आपके बाल जो है वो बहुत खराब हो जाएंगे और आपके बालों में early green जो है वो start हो जाएगी nevertheless ये जो बालों को सीधा करने के चकर में बहुत सारे ऐसे procedures हैं तैसे rebonding है उसके लावा बहुत सारे और straightening procedures हैं जिनको use किया जाता है और आप लोग क्योंके आप लोगों को दिल करता है कि बाल straight होने चाहिए बगार ये सोचे वे कि कौन सी चीज आपके बालों को कितना नुक्सान पहुँचा सकती है कि पहुँचाएगी आप उसको करवा लेते हैं उसमें ये है कि keratin infusions जो है क्योंके वो pure keratin होते हैं तो वो बिल्कुल safe option है आपके पास safe option इस तरह से होती है कि वो आपके bond बाल के अपने natural bond से प्ले नहीं करती है आपके बाल को कोई खत्रा नहीं है आपक पहले से बहुत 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 लगेगा जैसे अकर आपके five hair and let's suppose और जब हम उनके उपर क्यारिटन इन्फूशन देंगे तो आपको five की बजाए वो seven to eight लगेंगे और इसके इलावा आपके जो hair cut होता है बिकिस आपके बाल तेम हो जाएंगे और तकरीबन 70 to 80% straight हो जाते हैं तेम हेर जो है वो डेट स्ट्रेट नहीं होता जैसे आप आइरन से करते हैं या और बहुत सारे प्रोसीजर के बाद बाल होते हैं लेकिन उसकी वजह से बाल क्यूंके थिक होता जाता है उसका अपना वेट बढ़ता है और थिकनेस की वजह से और स्मूथ ह हीटिंग टूल्स को छोड़ देंगे और आपको बाल बनाना बहुत आसान हो जाएगा और आप इसको बार बार करवा सकते हैं क्यूंके इसका चो टाइम लिमिट है वो 6-8 मांथ होता है आप उसके बाद इसको दुबारा करवा सकते हैं इसको करवाते रहने से स्ट्रेटनि प्रोसीजर्स की तरह बाल खराब नहीं होता या तूटता नहीं है बिलके बहुत अच्छा और हेल्डी रहना शुरू हो जाता है और वो उसी तरह से मेंटेंड रहेगा फिर हम आजाते हैं केराटन इंफूजन पे केराटोक्स पे केराटोक्स जो है उसके अंदर केराटन की तरह ही सब कुछ होता है बड़ उसके अंदर बोटॉक्स भी डालावा होता है बोटॉक्स जो है वो चो आपके डैमिज्ड बॉंड होते हैं उनको रिपेर करता है जैसे आप पहले बहुत सारे क्यमिकल प्रोसीजर्स जिसमें फैशन डाइस है या स्ट्रेटनिंग प्रो देगी वॉल्यूम देगी उसको टेम करेगी और उसको जो है वो स्मूद चाइनी और हल्डी करेगी और हमारे पास जो है वो कैरिटन बेस्ट जो है वो डाइस भी अविलिबल है जिस से आपको विदाउट एनी ब्लीच या बाल को बाल के कलर को कट डाउन किये बगएर बट लोर एंड्स जो होते हैं उसको हम कवर करते हैं इन सब तरीके यह सब के सब जो तरीके हैं यह बल्कुल सेफ हैं और इससे आपके बाल सेफ रहेंगे लेकिन आप उनको स्टाइल भी चेंज कर सकते हैं उनका कलर भी चेंज कर सकते हैं विदाउट एनी हैज़र्ट टु हम dyes कर रहे होते हैं basically जो लोग gray coverage के लिए घर में बार बार dyes यूज़ करते हैं वो usually shampoo based dyes होते हैं और वो आप sulfate वाले shampoo यूज़ कर रहे हैं और dye हर 10 दिन हर 15 दिन के बाद वो लोग लगा रहे होते हैं males भी और females भी उससे क्या होता है कि बाल जाड़ियां बनते जाते हैं और जितनी दफ़ा आप shampoo करेंगे बाल तो खराब होई रहा है साथ में आपका dye उतर रहा है और वो आपको लगता है कि नी मेरे तो बालों मेरी roots निकलाती है roots निकलाती इससे तो बाल आपका pound इतना लंबा हो जाएगा वो लंबा नहीं हो रहा होता बलके वहां से color खतम हो जाता है dye उतर जाता है इसके लिए हमारे पास permanent dyes जो हैं वो वेलिबल हैं जो कि हाइबो अलरजिनिक होते हैं आप उनको बार-बार भी कर सकते हैं बट यूजिली ये वले dyes को चार से छे हफ़ते में रिपीट करना पड़ता है और इससे ये फाइदा होता है कि आपके बाल खराब नहीं होंगे और आप अपनी इंफ्रमेशन और क्या कहते हैं नए तरीके या नए प्रोसीजर के बारे में पता चला होगा और जो आपकी क्वेरी सोंगी वो बहुत हद तक क्लियर हो गही होंगी और होफुली आप जो डूज और उनको फोकस करेंगे और ये धिहान रखेंगे कि आपके पास बाल होंगे तो ही आप उनको स्टाइलाइस कर सकते हैं अगर बाल नहीं बचेंगे तो आप उनको स्टाइलाइस नहीं कर सकेंगे